आंख बंद करके सिर्फ और सिर्फ भारत की न्याय प्रणाली के प्रति श्रद्धा रखें। अब नारा लगाना है, अब हमें हिंदुस्तानियों ने कश्मीर बनाना है।
देश की नजर अयोध्या मसले पर चल रही सुनवाई पर है। एक ओर जहां हर दिन Supreme Court में इसकी सुनवाई चल रही है, तो वहीं कुछ बयानवीर ऐसे हैं जो आए दिन इस मसले पर बयान देते रहते हैं। Supreme Court में राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद पर सुनवाई के बीच प्रधानमंत्री Narendra Modi ने राम मंदिर पर बड़ा बयान दिया। Maharastra के नासिक में रैली को संबोधित करते हुए पीएम Modi ने राम मंदिर मसले पर बयान दे रहे नेताओं को नसीहत दे डाली।
नासिक के साथ प्रभु रामचंद्र जी का नाम भी उतना ही जुड़ा हुआ। तो मैं आज एक और बात भी बताना चाहता हूं। मैं देख रहा हूं पिछले दो तीन सप्ताह से कुछ बयान बहादुर लोग, कुछ बड़बोले लोग अनाप शनाप बयानबाजी राम मंदिर लेकर के शुरू कर दी है। देश के सभी नागरिकों का भारत की Supreme Court के प्रति सम्मान बहुत आवश्यक होता है। जब मामला Supreme Court में चल रहा हो, सब पक्ष अपनी बात रख रहे हो, Supreme Court लगातार समय निकाल करके बातों को सुन रही हो, तो मैं हैरान हूं, ये बयान बहादुर कहां से टपक गए हैं? क्यों पूरे मामले में अड़ंगे डाल रहे हैं? हमारा Supreme Court पे भरोसा होना चाहिए, हमारा बाबा साहब आंबेडकर ने जो संविधान दिया है उस पर भरोसा होना चाहिए, हमारा भरोसा भारत की न्याय प्रणाली पे होना चाहिए। और इसलिए आज नासिक की पवित्र धरती से मैं देश भर में ये जो बड़बोले लोग हैं, बयान बहादुर लोग हैं, उनको हाथ जोड़ करके विनती करता हूं, भगवान की खातिर, प्रभु राम की खातिर, आंख बंद करके सिर्फ और सिर्फ भारत की न्याय प्रणाली के प्रति श्रद्धा रखें।
पीएम Modi ने इस बयान से साफ कर दिया कि सरकार भी फिलहाल इंतजार कर रही है Supreme Court के फैसले का और किसी भी तरीके से हड़बड़ाहट में नहीं है। वहीं नासिक की रैली में पीएम Modi ने कश्मीर के मुद्दे पर भी एक बार अपनी बात रखी।
और हमने वादा किया था जम्मू और कश्मीर और लद्दाख की समस्याओं के सम, के समाधान के लिए नई कोशिश, नए प्रयास करेंगे। आज मैं ये संतोष के साथ कह सकता हूं कि देश उस सपनों को साकार करने की दिशा में चल पड़ा है। जम्मू कश्मीर में भारत के संविधान को समग्रता से लागू करना सिर्फ एक सरकार का फैसला नहीं है, ये 130 करोड़ भारतीयों की इच्छा का, भावना का प्रकटीकरण। ये फैसला जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों को हिंसा के, आतंक के, अलगाव के, भ्रष्टाचार के कुचक्र से निकालने के लिए है। ये फैसला भारत की एकता और अखंडता के लिए, ये हमारी प्रतिबद्धता तो थी। जम्मू कश्मीर के लोगों की आकांक्षा, उनके सपनों को पूर्ति का भी माध्यम बनने वाला है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आप मेरे इस निर्णय से सहमत हैं? आप खुश हैं? आप खुश हैं? अभी मैं जब देवेंद्र जी बोल रहे थे तब आप नारा सुन रहा था, आप नारा लगा रहे थे, कश्मीर हमारा है, लगा रहे थे ना, लगा रहे थे ना। आम आम नारा लगाना है। अब हमें हिंदुस्तानियों ने कश्मीर बनाना है। कल तक कहते थे कश्मीर हमारा है, अब हिंदुस्तानी कहेगा हमें नया कश्मीर बनाना है, वहां फिर से एक बार स्वर्ग बनाना है, हर कश्मीरी को गले लगाना है। 40-40 साल तक बयालीस हजार लोगों को जिस धरती पर मौत के घाट उतार दिया गया, जो धरती रक्त से रंग दी गई, अब 130 करोड़ देशवासियों का संकल्प है कि फिर एक बार उस कश्मीर को स्वर्ग बना के रहेंगे, सारा देश लगेगा।
प्रधानमंत्री Narendra Modi के लिए ये बड़ा मौका था, क्योंकि सामने जनसैलाब था, जिसे Modi अपने दूसरे कार्यकाल के 100 दिन पूरे होने के बाद अपने सरकार के काम बता सकते थे।
नई सरकार को बने 100 दिन पूरे हो चुके हैं और इस कार्यकाल का पहला शतक आपके सामने है, देश के सामने है। इस पहले शतक में धार भी है, रफ्तार भी है और आने वाले 5 वर्षों की एक साफ सुथरी तस्वीर भी है। पहले शतक में देश, समाज और दुनिया में नए भारत के नए दृष्टिकोण की झलक है। कठिन चुनौतियों से टक्कर की ललक भी है। पहले शतक में ही विकास का जोश भी है और भारत की वैश्विक ताकत का संदेश भी है। पहले शतक में वेलफेयर का विश्वास भी है और देश के अर्थतंत्र में सुधार का, रोजगार के नए अवसरों के निर्माण का प्रयास भी है। साथियों, इस पहले शतक में प्रॉमिस है, परफॉर्मेंस है और डिलीवरी भी है। हमने प्रॉमिस किया था कि Maharastra के देश के हर किसान परिवार को, चाहे वो Maharastra का हो, हिंदुस्तान के किसी भी कोने का हो, पीएम किसान सम्मान निधि का लाभ उसको देंगे और सरकार बनते ही ये काम हमने पूरा भी कर दिया। आज देश भर में बीस हजार करोड़ रुपए से अधिक किसानों के खाते में ये रकम पहुंच चुकी है।
और जिसमें 1500 करोड़ रुपए उससे भी ज्यादा अकेले मेरे Maharastra के किसान परिवारों के खाते में जमा हुए। हमने प्रॉमिस किया था कि छोटे किसानों को, व्यापारियों और दुकानदारों को निश्चित पेंशन से जोड़ेंगे और कुछ दिन पहले इसको भी हमने डिलीवर कर दिया। हमने प्रॉमिस किया था कि जिस तरह देश के गांव-गांव में बिजली पहुंचाने का काम किया है, उसी तरह, और मेरी माताएं बहनें खास सुने, हमने जैसे शौचालय का काम चलाया, बिजली का चलाया, अब ठान के लिया है मेरी माताएं बहनें, घर घर जल पहुंचाने के लिए जुटेंगे, पानी पहुंचाएंगे। इस पर भी बहुत तेजी से काम आरंभ हो चुका है। हमने प्रॉमिस किया था कि देश के पशुधन को गांव और किसान की समृद्धि की रीढ़ बनाएंगे। देश के 50 करोड़ से अधिक पशुधन, उनको बीमारी से बचाने के लिए टीकाकरण का काम शुरू हो चुका है।